Hello friends, welcome back to my YouTube channel. आज मैं आपके लिए बड़ी इंटरेस्टिंग सी video लेकर आई हूँ जिसमें मैं रेजिन वर्क कर रही हूँ और इसमें मैं ड्राई फ्लावर्स यूज़ करूँगी और कुछ बैंगल्स के मोल्ड यूज़ कर रही हूँ जो ईज़िली ऑनलाइन अवेलेबल हैं। ड्राई फ्लावर्स रेजिन वर्क में बहुत ही अच्छे लगते हैं और उनका लुक ड्राई होने के बाद बहुत ही अमेजिंग आता है। फर्स्ट बैंगल में मैं ड्राई फ्लावर्स के पेटल अलग कर रही हूँ। इसमें मैं टू डिफरेंट कलर्स यूज़ कर रही हूँ, एक लाइट शेड में और दूसरा डार्क शेड में। रेजिन वर्क की बिगनर्स के लिए डिटेल video मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में अटैच कर दूँगी, आप लोग चेक कर सकते हैं। वन बाय वन पेटल मैं बैंगल में एडजस्ट कर रही हूँ। डिस्टेंस आप अपनी मर्ज़ी से रख सकते हैं। मैं एक लाइट पेटल और एक डार्क पेटल रख रही हूँ। इसी तरह से मैंने पूरी बैंगल में एडजस्ट कर दी हैं। अभी मैंने रेजिन का लिक्विड नहीं इसमें मिक्स किया है, बस मैंने इसमें ड्राई फ्लावर की पेटल एडजस्ट की हैं। इसी तरह मैं सेकंड बैंगल के लिए ड्राई फ्लावर ही यूज़ कर रही हूँ, लेकिन मैं येलो कलर में यूज़ कर रही हूँ और इसमें मैं फ्लावर के छोटे छोटे बंच एडजस्ट करूँगी। इस बैंगल में मैं सिर्फ येलो कलर ही यूज़ कर रही हूँ फ्लावर्स का। फ्लावर एडजस्ट करने के बाद सेकेंड स्टेप में मैं गोल्डन फॉइल लीव भी एडजस्ट करूँगी, थोड़ी सी बैंगल को शाइन देने के लिए, और वो रेजिन में बहुत ही अच्छा लुक देता है और अच्छी तरीके से फ्लोट करता है, जिसे ड्राई होने के बाद बहुत ही अच्छा लुक आता है। इसके पीसेस भी मैंने मिडल में एडजस्ट कर दी हैं, जहाँ जहाँ स्पेस बाकी है उसको कवर करने के लिए। सेकंड मोल्ड भी रेडी है।
बैंगल्स में रेजिन फिल करने के लिए मैं जो रेजिन यूज़ कर रही हूँ वो थ्री इंटू वन का रेशो है, यानी मैं बेस अगर 15 मिलीलीटर यूज़ करूँगी तो हार्डनर सिर्फ और सिर्फ 5 मिलीलीटर यूज़ करूँगी। इसको बहुत ही अच्छी तरीके से शेक करना है। क्लॉकवाइज और anti clockwise three to four minute मैंने इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लिया है। रेजिन वर्क करने के लिए आपको लाजमी ग्लव्स यूज़ करने हैं। अब मैं रेजिन बैंगल में फ़िल कर रही हूँ। आप लोग सिरिंज की हेल्प भी ले सकते हैं। मोल्ड को अच्छी तरीके से रेजिन से फिल करना है ताकि अच्छी तरीके से फिनिशिंग के साथ बैंगल रेडी हो। साथ साथ मोल्ड को थोड़ा थोड़ा टैप करते रहें ताकि बबल्स ऊपर आ जाएं और आसानी से पॉप हो सकें। फर्स्ट बैंगल में मैंने रेजिन फिल कर लिया है। इसी तरीके से मैं सेकंड बैंगल में भी फिल करूँगी। रेजिन को ड्राई होने के लिए एक दिन लगता है। After one day resin 95 to 97% dry हो जाता है, जिसमें हम इजीली मोल्ड से निकाल सकते हैं। रेजिन के बबल को पॉप करने के लिए मैंने लाइटर यूज़ किया है, जिसकी हेल्प से बबल्स फ़ौरन पॉप हो जाते हैं। थर्ड बैंगल के लिए मैं पहले रेजिन फिल कर रही हूँ और बाद में कलर ब्लेंड करूँगी। इस बैंगल के लिए मैं सिंपल फूड कलर्स यूज़ कर रही हूँ क्योंकि वो बहुत ब्राइट कलर्स के होते हैं। इसमें मैं थ्री कलर से शेड दे रही हूँ और साथ साथ आपस में ब्लेंड करती जा रही हूँ। सबसे पहले मैंने ऑरेंज कलर ऐड किया था, सेकंड नंबर पे मैं ग्रीन मिक्स कर रही हूँ। ग्रीन के बाद मैं ब्लू कलर यूज़ कर रही हूँ और आपस में सबको मिक्स कर लूँगी, अच्छा सा ब्लेंड कर लूँगी। और इन्हीं तीन कलर से मैं बैंगल अपनी फिल कर लूँगी और थर्ड बैंगल रेडी कर लूँगी।
थर्ड बैंगल के लिए मैं powder color यूज़ करूँगी। ये रेजिन में बहुत ही अच्छी तरीके से ब्लेंड होता है और ये कलर्स बेस्ट रहते हैं रेजिन के लिए। मैंने मेटालिक गोल्ड कलर का यूज़ किया है पाउडर और उसको मैंने रेजिन के लिक्विड में ही मिक्स कर लिया है और अच्छी तरीके से ब्लेंड करने के बाद मैं बैंगल के फोर्थ मोल्ड में इसको फिल कर रही हूँ। लेवल आपको रेजिन का मोल्ड के साथ ही रखना है, बहुत ओवरफ्लो भी नहीं करना है। चारों बैंगल को रेडी करने के बाद मैं ड्राई कर लूँगी और नेक्स्ट डे इसको ओपन करूँगी। फर्स्ट मोल्ड को मैंने ओपन किया है जिसमें मैंने पेटल्स एडजस्ट की थी और इसका लुक इस तरह है। ड्राई फ्लावर्स बहुत ही अच्छा लुक देते हैं रेजिन के साथ और आप लोग देख सकते हैं बहुत ही फिनिश्ड लुक आया है इसमें। बबल्स अच्छी तरीके से पॉप हो गए थे। थर्ड बैंगल का रिज़ल्ट भी मुझे बहुत अच्छा लगा, बहुत ही कलरफुल और ब्राइट कलर्स लग रहे हैं। लास्ट मोल्ड भी ड्राई हो गया है, इसको ओपन करते हैं जिसमें मैं मेटालिक गोल्ड कलर यूज़ किया था। इसका रिज़ल्ट इस तरह है। चारों बैंगल्स रेडी हैं जिनके फाइनल लुक कुछ इस तरह है। आप लोग मुझे अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा, आपको रेजिन बैंगल्स कैसी लगी। उम्मीद करती हूँ आपको आज की video पसंद आई होगी। Thanks for watching the video. Please subscribe to my channel and hit the bell icon.